चले तो शुरू करते हूं हमारे पास क्या चल रहा बहिए मैंटल्स और नॉन मेंटल्स है हमारा चैप्टर है कौन सा है केमिस्टी का थर्ड चैप्टर है कोई भी दिखे तू भाई यह पता देना बहुत धिरी धिर चलेंगे एकदम चिल मारते हुए अचा भी हमारे पास क्या है इस बुके साबसे मेरे पास एडिशन है यहां पे बता रहे हैं टोटल जो है 115 ऐलिमेंट्स होते हैं ठीके मेरे बुके साबसे किसी में 1117 लिखा होता है यहां पे बहिए 115 जो पूछाए आप से बस एक जनल आईडिया होना चाहिए उसके बाद हम जानते हैं कि भईया जो ब्यहरा आपके अधिमेंट्स होते हैं उनको भईया हंदो ग्रॉप में डिवाइड करते हैं एक तो मेंतल्स में तबिल는 넘र्स में ठीक है और जो बीच में आते हैं मैंटलॉइड्स ≅ब मैंडम बोल रही है मैंग के दो एकाउंट है मैंडम यह तो मैंग जी बताएंगे मुझे अच्छा तो यहां पर क्या था मैं आपको दबार समझा देता हूं कि भाईया जो हमारे एलिमेंट्स होते हैं एलिमेंट्स को हम भाईया दोस में डिवाइड करते हैं एक तो मैटल्स में डिवाइड करते हैं एक हमारे नॉन मैटल्स में डिवाइड करते हैं ठीक है इसके बाद हमारे पास क्या है अगला पॉइंट यहां पर यह बोलना चाहरा है कि भाईया जो हमारी everyday life में use होते हैं बहुत मुबारक वाली बात है हम सभी इसको use करते हैं ठीक है अचा भी इसमें कुछ property बताना चाहरा है metal के बारे में बताने से पहले कि जो malleable का मतलब क्या होता है malleable का मतलब है कि जब हम उसे beat करते हैं hammer से या उसे ठोकते हैं एक मिनट और राज़ा जी बढ़ी आए हैं हाँ तब यह कहां था मैं malleable का क्या मतलब होता है कि basically जब आप उसे beat करते हैं hammer से तो पत्ली पत्ली sheet में convert हो जाता है तो उसे हम क्या बोलते है malleable ठीक है ductile का मतलब क्या होता है कि जब आप उसे stretch करते हैं किसी भी चीज़ को तो तार में convert हो जाता है पत्ले पत्ले thin wire में convert हो जाता है खिचने वाली property को हम क्या बोलते हैं ductile बोलते हैं वैसे ductility होगी आगे हम discuss करेंगे और malleable का क्या मतलब होता है कि जिसे peat-peat-peat-ke पत्ली सी चादर में convert कर दिया जाए तो वो क्या होता है malleable है बस और brittle का मतलब क्या होता है कि जब भी आप इसे ठोकते हो तो अचनक से टूड जाता है यानि छोटे-छोटे पीसों में टूड जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं तो हमने तीन वर्डों का मतलब समझा malleable malleable का मतलब क्या होता है कि जब भी हम हतोड से पीटते हैं तो पत्ली-पत्ली चादर में convert हो जाता है ductal का मतलब है जब हम उसे stretch करते हैं तो wire में convert हो जाता है और brittle का क्या मतलब है कि जब भी हम उसे ठोकते हैं या स्ट्रेच करते हैं किसी भी चीज को तो जब वो तूट जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं ब्रिटल बोलते है अच्छा मेंग जी आप हाँ भी बता देना ही रो अच्छली मैंना कमेंट को लेड देखा कोई बात ने तो यहां तक आपको समझ में आगे तीन वर्डों का मतलब है यह आगे यूज होंगे बस खीक है और हमने यहां पर क्या देखा है कि जो मैटल्स होते हैं बेसिकली दो टाइप में डिवाइड होते हैं एक तो मैटल्स में में डिवाइड होता है एक हमारा नॉन मैटल में डिवाइड होता है यह बहुत ही बेसिक पॉइंट मैंने आपको बता रहा हूँ वह अभी चैप्टर शुरू नहीं हुआ अब चैप्टर आपका आगे से शुरू होगा तो भईया अब हम मैटल्स के बारे में डिसकस इसको तो याद रखेगा मैटल्स में मैटल की डेफिनिशन क्या है मैटल वह एलिमेंट होते हैं जिनमें हीट आरम से पास हो जाती है और जिनमें इलेक्रिसिटी आरम से पास हो जाती है उन्हें हम क्या बोलते हैं मैटल बोलते हैं ठीक है यह हमारे मैल्यूबल होते हैं मैल आराम से पास हो जाती है इनमे एलेक्टिसिटी आराम से पास हो जाती है ये आपके malleable होते हैं यानि पतली पतली चादर में convert हो जाते हैं और ये हमारे ductile होते हैं ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए इसके example क्या है भाईया आपका iron है देखो यहां पर दिया हुआ है, यह copper की pipe हैं, basically, आपका silver, चांदी एक तरीके से यह रहा, silver, gold, gold आपको यह रहा, platinum, zinc, tin, lead और हमारा mercury, तो यह सब ही basically क्या है, metal की example है, ठीक है, कुछ जो हमारे syllabus में हम जादते जिनके बारे हम पढ़ते आएं, वो sodium है, potassium है, calcium है, calcium और magnesium, ठीक है, इनके बारे हम जादा पढ़ते आएं, बस आपको इसमें कुछ बताने वाली बात नहीं, एक चीज़ यहाँ पर यह बताने ही, कोशिश कर रहा है, कि जितने भी metals होते हैं, वो सभी solid होते हैं, इसमें एक exception होता है, वो हमारा क्या होता है, mercury, mercury एक एक एकलौता metal होता है, जो की liquid state में पाए जाता है, room temperature पर, तो यहाँ पर याद रखिएगा, कि जो mercury हो एकलौता metal है, जो liquid state में पाए जाता है, बाकि सारे जो होते हैं, वो solid state में पाए जाते हैं, बस इतना simple सा point है, याद रखना, चली आगे आते हैं, metal की definition आपको पता होने चाहिए, कुछ example याद होने चाहिए, और यह वाला exception पता होना चाहिए, आगे हम discuss दोबारा से आएगा, ठीक है, तो metals वो element होते हैं, जिनमें heat आरम से पास हो जाती है, जिनमें electricity आरम से पास हो जाती है, जो आपके malleable होते हैं, और जो ductile होते हैं, यह सभी क्या है, metals हैं basically, हाँ, hero बिलकुल होगा, चिन तक कर रहे हो अब भी आजाएगा आगे, अच्छा, आगे क्या बोलना चाह रहा है यहाँ पर, भी यहाँ पर अगला बोलना चाह रहा है कि जब chemical reaction जब भी होती है, तो जो metals होते हैं, वो हमेशा positive ions देते हैं, important चीज़ हैं, ठीक है, और positive ions कैसे बनाते हैं, अपने electron को, अपने अंदर से electron को देते हैं, और इस कारण इन में क्या आता है, positive charge आता है, यानि हम इने बोल सकते है, positive ions आ जाती है, बहुत ही simple point है, और donuts, बहुत बढ़ी है, मैक जी ने बता दिया, एक मिनट, और शीतल जी बढ़ी है, ठीक है, तो यहाँ भी यह लिखा हुआ है, कि metals are the elements, यानि metals वो elements होत positive ions कैसे बनाते हैं, अपने अंदर से electron को निकाल करके, हमने 9th class में भी discuss किया था, कि जो metals होते हैं, वो अपने अंदर से electrons को निकाल देते हैं, बहुत है, इसलिए वो positive ions बनाते हैं, तो यहाँ पर यही बोला गया है, कि metals वो elements होते हैं, जो अपने अंदर से electron को निकालते हैं, और positive wind बनाते हैं इसमें एक exception कौन है hydrogen hydrogen हमारा non-metal होने के बावजूद भी अपने अंदर से electron को बाहर निकालता है तो यह एकलौता non-metal होता है जो हमारे पास non-metal तो है यह साथ में आपका positive charge बना रहा है याद रखना कोई भी दिक्कत हो बता देना metals भी यह वो elements होते हैं जो positive winds बनाते हैं किसके दोरा अपने अंदर से electrons निकाल करके जैसे example देख लें आप जैसे हमारा यह almonium metal है almonium जो होता है अपने अंदर से 3 electron निकाल देता है बाहर तो उस पर देखिए positive charge आ जाता है al 3 plus 3 plus का मतलब उसमें 3 electron अपने अंदर से बाहर निकाल देया अब भी यह इस पर positive charge आता है इसलिए भाया यहाँ पर इनने बोला गया है metals को हम क्या बोलते है electro positive elements बोलते है electro positive elements क्यों बोलते क्योंकि यह positive wind बनाते है किस के दोफ़ारा positive wind बनाते हैlife अपने अंदर से electron को निकाल करके तो यह याद रखिएगा कि जो metals होते हैं उन्हें हम electro positive elements बोलते हैं because क्यों क्यों क्योंकि यह positive winds बनाते हैं कैसे अपने अंदर से electron निकाल करके बस यहां पर यह बताने वाले बात है और मैंग जी ने बता दिया कि इनके पास more proton होते है less electron क्यों यहां पर है metals को हम अपने नॉर्मल जिंदगे में काफी जादा यूस करते हैं जैसे कि जो बढ़तन होते हैं आपके वो metal से बनते हैं जो तार है जो आपके machine है ठीक है cars, buses यह सबी क्या है basically आपके metals से बनते हैं metal से या फिल जादतर alloys से ठीक है यहां पर यह बोला गया है अच्छा याद रखना mixture of metals यानि metals का mixture होता है उसे हम क्या बोलते हैं अलॉइ बोलते हैं यह दुबारा आगे आने वाला है Metals का mixture होता है उसे हम क्या बोलेंगे अलॉइ बोलेंगे अच्छा याद रखेगा जो most abundant हमारा metal होता है अर्थ crust में यानि जो जमीन के अंदर जो है सबसे जादा metal जो पाए जाता है वो हमारा क्या पाए जाता है याद रखेगा सबसे जादा जागर आप खुदाई करेंगे तो metal कौन सा पाए जाएगा आपको अर्थ crust के अंदर अल्मूनियम पाए जाएगा हीरो वो आगे आएगा मैंग जी चिंता ना करेंगे हम आगे डिसकस करेंगे इस बारे में which constitute यह साफ साफ लिखा हुआ है भाई जो 7% जो अर्थ के अंदर वो हमारा क्या है अल्मूनियम मेटल भरा हुआ है उसके बाद भई हमारे जो अर्थ के अंदर पाए जाता है वो आईरन पाए जाता है याद रखिए गया जो लगबद अर्थ क्रस्ट के अंदर, जमीन के अंदर चार परसेंट मातर है उसकी, ठीक है बस उसके बाद आपका कौन सा है आरन के बाद केलशियम है, सोडियम है पुटेशियम है, मेगनीशियम है इस तरीके से आपे decreasing order of abundance है यह simple सा point है मेडम, platinum की कितनी percentage है? मेडम, platinum काफी कम मातरा में होगा मेडम, इसलिए यहाँ पर दिया नहीं है बहुत पॉइंटों में होगा बहुत ही ना के बराबर क्योंकि गोल्ड है और platinum है यह बहुत ही ना के बराबर पाए जाते है तो सबसे ज़्यादा याद रखेगा हमारे पास aluminium है, उसके बाद हमारा iron होता है उसके बाद हमारा calcium है, sodium है potassium है, potassium है और magnesium है बस यह simple सी बात है इसके बाद हमारे पास क्या था? non-metal के बारे में बात करते हैं तो याद रखेगा non-metal के है इनके अंदर से ना तो heat pass होती याद रखेगा, ना ही इन में से electricity pass होती, ना ही यह malleable होते हैं, यानि हमकी चाधर नहीं बना सकते, और ना ही यह ductile होते हैं यानि हम इसे तार में stretch नहीं कर सकते, यह बिटल होते हैं यानि जब आप इन्हें stretch करने कोशिश करते हो तो यह तो तूट जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर याद रखेगा कि non-metals वो elements होते हैं जिन में ना तो electricity pass होती ना ही heat pass होती ना ही वो malleable होते हैं ना ही ductile होते हैं और ना ही यह हमारे क्या होते हैं, brittle होते हैं बस इतना simple सा point है भाई है, जो non-metals होते हैं याद रखना यह आगी point आता है non-lustrous, यानि इनमें चमक नहीं होती है इनमें कुछ exception होते हैं, वो मागे discuss करेंगे ठीक है इसमें example देखो कौन-कौन से हैं यह जो properties से सब आगे आने वाले हैं इसके example देख लिए जब यह carbon है यह हमारा carbon रखा हुआ है आपका sulfur है, यह तोड़ा sulfur हो गया यह phosphorus है यह आपका यहाँ पर phosphorus तो नहीं दिया चलो कोई बात नहीं, silicon, hydrogen, oxygen, nitrogen, chlorine, bromine, iodine, helium, neon और argon तो basically यह सबी क्या है, non-metal है बस इतना simple point है अच्छा, तो आपको definition याद हो गजी हो कि non-metal वो element होते हैं जिनके अंदर ना तो heat pass होती, ना ही electricity pass होती और यह ना ही malleable होते हैं, ना ही ductile होते हैं यह क्या होते हैं, brittle होते हैं बस कुछ example याद कर ले ना बस इसमें यह चीज जाद रखेंगा, जो carbon होता है जो भी हमने carbon देखा था यह वाला carbon दो form में पाए जाता है दो form में किसमें, एक तो diamond के form में और एक graphite के form में इसके बारे में हम second last chapter carbon compound में deep में पढ़ेंगे, ठीक है तो याद रखना है, कि आपसे पूछ लिया जाए कि यह carbon, diamond के हमारे carbon है तो आप बताए कि यह diamond जो है basically carbon है ऐसी जो graphite है, पूछ जाए यह क्या है यह तो बताए कि यह carbon है तो carbon की दो form है, एक तो diamond और एक graphite तो याद रखेगा, पूछ लिया आपसे diamond metal है और non-metal है, तो आप बताना non-metal है ऐसी graphite आप से पूछ ले, तो बता दीचे का non-metal है basically दोनों ही carbon से बने हुए है तो इसलिए non-metal है चलिए, महिंग जी बता रहे है बहुत बड़े है in fact, DRR भाहिए, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है 22 non-metals होते हैं बहुते हैं, साफ साफ लिखा हुआ है लगबग जिसमें जो 10 आपके non-metal हैं, वो solid है 1 non-metal जो है, वो आपके liquid state में पाए जाता है याद रखेगा, liquid state में कौन पाए जाता है, bromine और जो 11 non-metal हैं, वो आपके gas है तो आप जरा ध्यान दे हैं, कि जो gas जादा है non-metal के अंदर, तो 11 non-metal से जो है, क्या है, gas है बस इतना simple वाली बात है हाँ, सर जी, विशाल जी, आप कह रहे हैं, कि जो diamond है shine करता है, हाँ, hero मैंने बताया था कि कुछ exception होते हैं, अभी आगे discuss करेंगे तो उसमें वो shine करते हैं, कुछ ऐसे iodine जो होता है, वो भी non-metal होता है वो भी shine करता है, तो कुछ exception हमें मिल जाते हैं, बट generally जो होता है generally बात हो रही है, generally इनका appearance dull होता है, यानि shine नहीं करते हैं कुछ exception है, सर इसके बाद भाई हम आगे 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 इनके बाद में deep में आएगा सारा तो अभी चिंता नहीं करते हैं, बस हम just उपर उपर की बात हैं देख रहे हैं बस अच्छा भई, यहाँ पर बोलना चाह रहा है कि chemical reaction में, जब भी chemical reaction होती है तो जो non-metals होते हैं, याद रखिए यह हमेशा negative wind बनाते हैं negative wind कैसे बनाते हैं? यह जो electron को अपने अंदर लेते हैं यानि जो metal है, वो electron को बाहर निकालता है तो जो बाहर निकला हुआ electron है वो electron इनके अंदर आ जाता है, non-metal के अंदर जब electron आ जाता है इनके अंदर जो बहिए negative wind बनाते हैं negative wind कैसे बनाते हैं? electron को gain करके, जैसे हमारे पास oxygen है oxygen जो बहिए हमारा non-metal है oxygen जो है non-metal है, वो हमारे पास देखेगा उसने अपने अंदर से electron, 2 electron gain करें हैं तो इस पर 2 minus, 2 minus का मतलब यह है कि 2 electron इसके पास आ गए है बस इतना simple है element बोलते हैं, यह बहुत important है electron negative का क्या मतलब है कि basically इन पर negative charge आ गया है ठीक है, तो negative हम metals को, एक मिनट चले अब शेक जी क्या है चाले हैं पढ़िया है तो भाईया, यहाँ पर हमारे पास क्या है non-metals को याद रखेगा हम क्या बोलते है, electron negative बोलते है क्योंकि इन पर negative charge आता है metals को हम electro positive बोलते थे यह हमारे पास electro negative है कोई भी दिक्करत हो, बता दे ना अब शेक जी कोई दिक्करत हो, बता जेगे कल शायद आप absent होगे थे, कोई बात नहीं वीडियो देख ले ना इसके बाद हमारे पास क्या है यसे इसमें एक额ौट ही hydrogen होता है एक额ौट है hydrogen होता है जो non metal होता है याद रखेगा, ये electron को gain नहीं करता है इसलिए ये positive wind बनाता है तो ये कलोट हमारे पास non metal है पूछ लिए जाता है, इकलोटा non metal बता कि जो positive wind बनाता है negative नहीं बनाता है तो आप बताना हाइड्रोजन यह अपना इलेक्ट्रोन दे दिता है बस इतना सिंपल है और अब शेख जी कोई दिकत हो बताएगा यह अब यहां भी साफ सा बोला गया है कि जो non-metal होते हैं ठीक है यह काफी कम मात्रा में होते हैं metal के comparison में ठीक है बट यह बहुत ही important role हमारी life में play करते हैं जैसे कि carbon जो है carbon से जितने भी carbon से carbon compounds बनते हैं और basically हम जो है सभी basically जो खाना खाते हैं वो carbon compounds ही खाते हैं एक तरीके से ठीक है जैसे carbon compounds में कौन को ना आते हैं protein, fats, carbohydrates, vitamins, enzymes यह सभी basically क्या है carbon compound हैं और यही हमारे growth में important होते हैं तो basically अगर carbon नहीं होगा तो हम सभी नहीं होगे यानि non-metal जो है हमारे लिए बहुत जादा important role play करते हैं जैसे कि यहां पर एक oxygen है यह तो आप जानते हो यह भी non-metal है इसके बिना तो हम जिंदा भी नहीं रहेंगे तो यहां पर यह है oxygen बहुत जादा important role play करती है life के लिए जिंदगी के लिए इसके बाद कुछ और example दे हुए है यहां पर आप देख सकते है nitrogen जो है यह भी भी हमारे non-metal है ठीक है nitrogen gas है यह भी हमारे लिए बहुत जादा यूस होती है इसके बारे में nitrogen cycle में बढ़ा था 9 class में दूसरा भी हमारे पास sulfur है ठीक है sulfur भी काफी important होता है जो कि plant और animals में पाए sulfur है ठीक है non-metals are required to make भी आपको घी बनाने में काम आते हैं fertilizers बनाने में काम आते हैं सबको हम आगे deep में discuss करेंगे तो पस यहां पर यह बताना चाहरा है कि non-metals जो हैं बहुत जादा important होते हैं चले बहुत बढ़िया बात है अब यह non-metals कितने मात्रह में पाए जाते हैं त इसका कितना कितना परसेंट होता है लगबग 50% बहिया अर्थ क्रस्ट के अंदर जो है oxygen है जरूर नहीं free oxygen हो किसी के साथ चिपके वे form में भी हो सकता है ठीक है oxygen का molecule इसके बाद बहिया second most abundant है बहिया अर्थ क्रस्ट में वह हमारा कोने silicon है ठीक है non-metal यह बहिया 26% पाए जात और आप कुछ बताने वाली बात नहीं है को यहां तक पूछ लेना बस अब हम basic चीज़ें पढ़ रहे हैं क्या-क्या मात्रम में पाय जा रहा है और यहां पर कुछ बताने वाली बात नहीं है अच्छा इसके बात आ जाते हैं अब हैं में मुद्धे पर आते हैं basically कि जो properties है metal और non-metal की तो यह properties देख लेते हैं हो पहला हमारे पास metal चल रहा है यहां से cushion बन जाते हैं आपके metals भाई याद रखिए का पूछ लेंगे आपसे पांच property लिखें चार property लिखें metal और non-metal की तो यहां पर बस यह है पहला क्या है metals जो होते हैं malleable होते हैं ठीक है that is metals को जो हम beat करते हैं तो पतली पतली sheet में convert हो जाता है ठीक है और हमारा metal कूटता भी नहीं है आराम से वो sheet में convert हो जाता है तो यह वाली property कौन hold करते हैं भई हमारे metal hold करते हैं metals हमारे malleable होते हैं ठीक है और इसी को हम क्या बोलते है malleability बोलते हैं यानि वो property वो property जिसकी वजह से जो metals हैं पतली पतले sheet में convert हो जाते हैं उस property को हम क्या बोलते हैं malleability बोलते हैं बहुत ही simple point है भाई है सबसे अच्छे malleable metals होते हैं वो याद रखना हमारे gold हो गया silver हो गया ठीक है यह काफी जादा अच्छे हमारे metals होते हैं malleable metals होते हैं diamond is made up of carbon compound मेडम diamond जो है carbon compound से नहीं बना होता मेडम diamond जो है सिर्फ carbon की form है लेकिन carbon diamond जो है basically carbon की दो form में एक diamond है और एक आपका graphite है लेकिन यह diamond वाली form है carbon की काफी कम मातरा में पाई जाती है यह diamond वाली form तब होती है जब यह carbon जो है बहुत ज़्यादा pressure से कहीं दबा हुआ हो तब वहाँ पर diamond जो है पाई जाता है ठीक है अगर pressure नहीं है वहाँ पर तो normal सी बात है वहाँ पर आपी graphite के form में पाई जाता है मेंटम आपको समझ में आगे है वो depend करता है condition किस condition में carbon वहाँ पर दबा हुआ था pressure था या नहीं था तो यह सारी चीज़े होती है graphite diamond को बनने के लिए तो अगर वो diamond को बनने के लिए उस सारी condition मौजूद है जमीन के अंदर उस समय तो वह carbon जो है diamond में convert हो जाएगा basically diamond का structure ल वो depend करता है क्या condition है जमीन के अंदर क्योंकि diamond को बनने के लिए बहुत जादा pressure की जरूद होती है वह हम आगे discuss करेंगे इसमें तो condition कैसी है इसके साब से हो जाता है अब देख लिए जगाए सबसे ज़्यादा malleable कौन होते है गोल्ड है आपका silver सबसे ज़्यादा malleable होते है पूछ लेता है example लिखेगा सबसे ज़्यादा malleable के तो gold और silver लिख दीजेगा sir मैं समझा नहीं एक बार बता दो hero कौनसा point बता दो उपर वाला point hero malleable का मतलब होता है कि basically जो metals है उन्हें पीट पीट के हम पतली सी चाधर में convert कर सकते हैं तो इसी को हम मूलते है malleable property मैलीबिल्टि वह प्रॉपर्टी होती है जिसमें हम metal को beat करते हैं पीटते हैं हतोरे से और वो पतली चाधर में convert हो जाता है तो उसको क्या बोलते हैं बहिया malleable उस property को बोलते हैं तो यहाँ पर याद रखें कि हैं जो सबसे अच्छे malleable metals होते हैं जिने हम पत्ली चादर में convert कर सकते हैं वो हमारे gold और silver होते हैं बस सर्जी इतना बता है और जिनता ना खुर जो पीछे का चूट गया तो वीडियो record हो रही आराम से देख लेना malleable में और कौन से आजाते हैं आपके aluminium आजाता है और आपका copper आजाता है ठीक है यह भी भाई है आपके अच्छे उसमें आते हैं malleable metals में और आपने aluminium foil का यूज किया है और खाने में जो आप ले जाते हैं lunch box में तो इसमें लपेट देती हैं ठीक है ताकि वो सही से बना रहे हैं तो यहां पर यह है और कुछ आपर बताने वाली बात नहीं है ठीक है जैसे यह silver है silver metal को जो आप हतोड़े से ठोकते हैं ठीक है तो silver foils में convert हो जाता हैं आप मिठाई के उपर इसल्वर की हलकी सी पत्ती से परत्ती है आपने देखा हूँ मिठाई के पर रखा रहता है थिक को silver की होती है बिन दा जिसे मुझे इतना दो जैसे कि silver foils जो यहां पर लिखा भी होई है उससे आपके मिठाईयों को डैकोरड करने में यूज होती है वो अच्छा अगला है मैडम। वो फूट के साथ रियक्ट करती है नहीं करती मैडम यह तो वही जान है वैसे डैकोरड करना नहीं चाहिए वैसे कौकर मैटल है basically इसलिए लोग जो है उस पर सजाने में काम आती है मिठाईयों के पर क्योंकि बहुत ही लीस रेक्टिव मेटल में आता है और कोई दिक्कत हो बता दीजेगा अब हम देखें कि कौन कितना जाद रेक्टिव होता है आगे आने वाला है इसी तरीके से जो आपकी ऐलमूनियम फॉइल्स होती है बिस्कुट्स में यूज होता है चौकलेट्स में आपने देखा हुआ चौकलेट्स का अंदर रैपर होता है वस्टैप को रैप किया होता है एक मेडिसिन किट कैट आपने थाई होगी और आपके सिगरेट्स जीके इन सभी में ऐलमूनियम की फॉइल यूज होता है बस और कुछ बताने वाले बात नहीं है आपको चले भेज आगे आजाते हो और आरिन की बिस्ट समब बनाते आपको πता होगा आइन की शीट बाए बॉक्स बनाने में ड्रॉम्स बनाने मैं पानी की टंक की बनाने में भेजब यूज होता है तो यह तो आपको जानते हो में अचहा है अगई आते हैं मैंंग जी क्या किना चाहरा है हम हमारे डक्टार में की यहां पर वही है कि वह प्रापर्टी जिसकी वजह से अभधे थारों में मेरा गौर्ड जो होता है सबसे ब्इसक्राइब होटा है लिए सौने के तार नहीmat सकते हैं काफी महगा होगा वह जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है एक ग्राम अगर आप सोना ले लोगे किरपा करके ठीक है जब आप उसे डक्टल खींच होगे तो लगबग 2 km लंबा खिच जाएगा तो आप देख सकते हो एक ग्राम सोना बहुत ही कम होता है तो जब आप उस आ सेल जाजी अभी आई नहीं है वह मैंसेज आ गया था और क्या गता है नही eme busy जिए अल वह जो बहुत हृत구나 रिजिए यहन नहीं बनाते है और आहियर वायर की वारत अधारों में यूज वहते हैं ठीक है कॉपर और ऐलमुनियम वाइरस होने के और बहिया चांदी के वक्तार हम ने लगा सकते हैं बहुत महेंगे हैं वो इसमें बहिया और भी कौन कौन से इसके बाद आइरन भी है, मेगनीशियम में, टंगस्टन है इनके भी हमतार बना सकते हैं, बड़ इनकी जरूरत नहीं है डक्टाइल होते हैं, आप यह बोलना चाहर है तो मेटल्स जो होते हैं, मैलेबल भी होते हैं और डक्टाइल भी होते हैं, मुबारक हो अब तक हमने बस यह दो यह पॉइंट डिसकस किया है इसके बाद आगे आते हैं इसके बाद मेटल्स हमारे पास क्या है मैटल्स जो होते हैं, बड़ गुड कंड़क्टर ऑफ हीट होते हैं यानि इसका मतलब क्यादिशी बाश्या में कि अगर आप कोई यहां से, यह हमारे ऐलमुनियम की रॉड है तो अगर आप यहां से हीट करना शुरू करोगे तो हीट जो है, आराम से आगे ट्रांसफर हो जाएगी यह तो आपने देखा होगा जो आपकी मैटल के बरतन होते हैं जब आप उसे हीट करते हैं, तो पूरा नीचे से हीट करते हैं उपर दक भरतन गरम हो जाता है, तो basically heat जो है पूरी चारो तरफ फैल जाती है, तो यहाँ पर यही बोला गया है, कि जो metals होते हैं, वो भाईए क्या होते हैं? गुड कंडक्टर ओफ heat होते हैं, ठीक है? तो यहाँ पर क्या किया गया है, ज़रा ध्यान देजएगा, यहाँ पर हीट करेंगे तो भाई यह रॉट धीरे-धीरे जो हीट अगे तक बढ़ेगी इसके कारण जो इसके अंदर वैक्स था जिसे वैक्स चुपका हुआ था नेल से वह पिगल जाएगा तो भाई आपकी जो नेल है वो नीचे गिर रही है ठीक है और यह आगे सावी नेल धीरे-ध गिरती चली जाएंगी तो इससे यहां पर यह साबित हो जाता है कि जो हीट होती है वह मैटल्स में फ्लो करती है आराम से फ्लो कर जाती है इसमें नॉर्मल सी बात है अगर आप लकडी को हीट करते हो इधर चूले में रख दो तो आगे वाला हिस्सा गरम होता है लेकिन पी पीछे वाला हिस्सा भी गरम हो जाता है क्यों हो जाता है कि हीट जो होती आराम से फ्लो कर जाती है तो याद रखेगा यहां पर लिखा हुआ है मैटल्स जो होते हमारे क्या होते है गुड कंड़क्टर ऑफ हीट होते है यहां पर मैंने आपको यह एक्सपेरिमेंट समझा बस इसमें और क्या चीज़ है तो यहां पर हमारे बास क्या है कि जो सिल्वर है मेटल है वह भाई हमारा बैस्ट कंड़क्टर होता है हीट का नौरमल सी बात है याद रखेगा उसके बाद बहुता है ठीक है ऐलमुनियम होता है ठीक है इसलिए हम जो मारे बढ़तन होते हैं य हीट को कंड़क्ट करते हैं इसमें याद रखेगा जो सबसे पूर कंड़क्टर होता हीट का जिसमें हीट पास नहीं होती और वह भी मैटल मैटल जो पूर कंड़क्टर होता है याद रखेगा तो पूछ लेते हैं सब बताई वह मैटल बताई है जो की पूर कंड़क्टर ह पाए जाता है और यह हमारा solid state में पाए जाता है बस इतना सिंपल सी वाली बात है याद रखेगा कि भाई जो metals होते हैं उनमें high heat conductivity होती है या thermal conductivity एक ही बात है thermal का मतलब भी heat ही है और heat का मतलब तो आप जानते ही हो अच्छा आ गया जाते हैं और कुछ बदाने वाली आपको बात नहीं है अगला भाई हमारे पास क्या है metals भाई हमारे electricity को भी conduct करते हैं हम सभी जानते ही तो अब जानते हूं metals में क्या होते हैं free electrons होते हैं वो इदर से उदर electron भाग जाते हैं तो इसलिए electricity आराम से conduct हो जाती है वो freely move कर जाते हैं क्यों electrons हमारे freely move करते हैं तो यहां पर ही है metals allow electricity to pass through them easily बहुत है simple point है हाँ Sir Mayank अच्छा Mayank जी क्या कहा रहा है Titanic क्या heat transfer करता है Titanic Titanic को है बईया Titanic क्या heat transfer करता है Sir lead mainly use कहा होता है lead Sir Mayank ने पूछा है ship अच्छा ship पूछा भाईया भाईया Titanic ship क्या होता है मैंडम मैंग जी समझ नी पाया Titanic lead भी मैंडम इसी तरही कि कहीने कही यूज होता होगा मुझे भी idea नहीं मैं देख लूँगा Titanic metal जो डूब गया था Titanic metal डूब गया था Titanic ship डूब था है अच्छा Titanic का तथार क्या वो ही ट्रांफर करता है Titanic का तो Titanic कुछ होता थोड़ नहीं Titanic उसका नाम देदिया था एक ship है ship का नाम Titanic देदिया बस तो ship कोई metal नहीं होता Titanic name का नहीं सब्सक्राइब कोई metal नहीं होता तो लोहे का बना हुआ था बस बस मैं कोई बताने वाली बात नहीं लोहे तो आप जानते हो लोहे में electricity पास हो जाती है कोई बात नहीं आंदी के माने जी ने बता दिया नाम था उसका शोरी शीतर जीन है अच्छा और लेड आपको कहां यूज होता है वह भी आ गया जाएगा चिंता नहीं करोड़ मैटल की यूज में आप देखते हैं कहां पर यूज होगा तो भाई यहां पर हमारे पास क्या है देखो यह आपको एक सैल है अप देख सकते हैं ठीक है यह हमारा बल्ब है यह हमारा कनेक्टिंग वायर है उएप यह हमारे क्रकॉड़ क्लिप्स है एक तरीकी से क्लिप्स है एक ताराप पर यह जा रहा है यहाँ पर बीच में उन्हों ने देखे हाप मैटल का फॉयल लगा दिया तो जब यह circuit पूरा हो जाएगा तो देखिए यहां से current पास होगा और बलब आपका जल जाएगा current पूरा circuit बन जाएगा इस तरीके से current तो नॉर्मल सी बात है बलब जल गया तो इसका मतलब क्या है basically कि metal में हमारा metal है यानि aluminum जो फॉल है इसमें current पास हो रहा है तो यहां पर यह शो करने जा रहे थे कि जो metals है उसमें current आराम से पास हो जाते है और जैजी बढ़िया याँ अच्छा तो हमने क्या देख लिए metals में हमारा current पास हो जाता है अब यह सबसे अच्छा metal में current किसमें पास होता है तो यहां पे लिखा हुआ है silver जो metal होता है वो best conductor होता है electricity का उसमें सबसे अधा current पास होता है उसके बद भाई यह copper हो जाता है तो इसलिए हम copper और aluminium जो है सस्ते आते हैं कि जो metals होते हैं वो good conductor of heat होते हैं और electricity होते हैं अच्छा इनके उपर प्लास्टिक के वो होती है coating आप देख रहे हो प्लास्टिक की चादर सी चुपकी हुई है यह जो है जो current से बचाती है इसे हम यह बोलते है PVC याद रखिएगा यह इंस्टूलेटर होता है इंस्टूलेटर का मतलब जिसमें current पास नहीं होता हमने एक प्लास्टिक की कवरिंग होती है उस प्लास्टिक को हम क्या बोलते हैं पॉलीविनाइल क्लूराइड बोलते हैं PVC यह PVC जो होता है एक इंस्टूलेटर होता है याद रखिएगा यह electric current को अपने अंदर से पास नहीं होने देता ठीक है जब electric current को अपने अंदर से पास नहीं होने देगा इसका मतलब आपको शौक नहीं लगेगा एलेक्रिक शौक पॉलीविनाइल क्लूराइड की होती है एक इंसूलेटर होता है और इसमें current पास नहीं होता है और आपको current नहीं लगता है अच्छा अगली प्रॉपर्टी के है metal की बहुते हैं लश्रस होते हैं शाइनी सर्फिस होता है इनका मबारक हो और यह वाली प्रॉपर्टी आंट तो यहां पर यह बोला गया है कि प्रॉपर्टी आफ मैटल हेविंग शाइनी सर्फेस यानि वह प्रॉपर्टी मैटल की जो उनके शाइनी सर्फेस की प्रॉपर्टी होती है उसे हम क्या बोलते हैं मैटलिक लश्र बोलते हैं तीक है अच्छा माने जी उता रही है यास मान यहां पर यही बोलना चाह रहा है आप मेंडम प्लैटिनम पहले हैं कोई दिक्कत नहीं है वह पहनते हैं ऐसी बात नहीं है वह पहले में सवाइबा तब नहीं हैं लिए प्लैटिनम की का भी अब के एड़ आता है उसका है तो डिपरेंड करता है मैडम आपके टेस्ट सेज्क अबड़ाई कर जाता है कुछ समय बाद, ठीक है, क्यों हो जाते हैं, क्योंकि बहिए उन पर oxygen की चादर चड़ जाती है, oxygen की, carbonate की, या sulfide की, इनके बारे में आगे discuss करेंगे, बस यहाँ पर यह बोला गया है, कि कुछ समय बाद धीरे-धीरे, इनकी जो appearance होती है, वो dull हो जाती है, ठीक है, और किस कार process होता है, यह नहीं कि बहुत जल्दी हो जाएगा, बस धीरे-धीरे जो होता है, इनकी appearance dull हो जाती है, बस यह तो आपने दिखा भी होगा, अगर बहुत पड़ाने sauna का गहने होते हैं, आपकी जैलरी होती है, वो थोड़ी-थोड़ी dull हो जाती है, तो बाद में सोनार उसे सा shiny surface वापस आजाती है, बस simple सा point है, अच्छा, आगे है, चली जाने, श्रीतल जी कह रही है, platinum की पहनेंगी वो बढ़िया, अगला हमारे पास क्या है, metal जो होते हैं, जनरली hard होते हैं, इनका जो exception है, बहुत important है, sodium और potassium, यह exception में आते हैं, sodium, potassium, यह हमारे metal होने के बावजूद भी soft होते हैं, तो देखें, आप उन्हों चाको से आराम से काट दिया, sodium को, ठीक है, तो यहाँ पर यह है, कि जो sodium और potassium होते हैं, यह बहुत ही soft metal होत हैं, इन्हें आप knife से, चाको से काट सकते हो, लेकिन जैसा कि iron है, copper है, aluminium है, यह बहुत ही जादा hard metal होते हैं, इन्हें आप चाको से नहीं काट सकते हैं, ठीक है, पस और कुछ बताने वाली बात नहीं है आपको, और यह hardness property है कारण जो चाको होता है, वो आपका लोहिका बना होता है, या aluminium है किसी का भी बन सकता है, ठीक है, और कोई दिकत हो, बता दीजएगा, अगला है इसके बाद हमारे पास, कि metals जो होते हैं, strong होते हैं, कुछ exception है, एक आपका sodium है, एक हमारा potassium है, यह हमारे strong नहीं होते हैं, ठीक है, बस, बहुत सारे weight को उठा लेते हैं, ठीक है, पस यहां पर है कि बहुत सारे weight को, कॉमन से ऐंसे देखो, यहां पर यहां पर यहां पका जो है, बेसिकली जो bridge है, यह भी metal से बना हुआ, iron metal से, यानि steel से बना हुआ, बेसिकली, ठीक है, तो यह काफी जादा weight को जहले हुए, तो यहां पर जहल रहा है, क्योंकि metals हमारे क्य बिदर में आएगा, अच्छा, इसके बाद और कुछ बताने वाली बात नहीं है, कि metal strong होते हैं, इस कारण क्या होते हैं, इनको हम bridges में, इस्तमाल करते हैं, railway lines में, grinders में, machines में, vehicles में, ठीक हैं, कहीं भी हम इने use कर सकते हैं, बही हम metals, यह solid होते हैं, room temperature पर यह आपको मैंने यह दिया था, एक इसमें exception होता है, mercury, mercury एकलौता metal है, जो कि हमारा liquid state में पाए जाता है, तो यहां पर यही बोला गया है, कि only one metal, सिर्फ एकलौता metal कौन है, mercury है, ठीक है, जो कि हमारे liquid state में पाए जाता है, बाकि सारे हमारे solid state में पाए जाते हैं, अच्छा, आज टॉपिक हतम हो जाएगा आपका, भहिया, metal जो होते है, उनकी high melting point होता है, और high boiling point होता है, exception फिर से, हम जानते है, sodium और potassium, यहां पे लिखा हुआ है, sodium और potassium, जैसे कि जो iron है, iron का melting point है, भहिया, देख लीजेगा कितना है, 1535 degree Celsius, ठीक है, copper का melting point वो भी काफी हाई है, 1083, यानि इस temperature पे भहिया, जो है, copper जो है, metal वो तुरह से liquid state में convert हो जाएगा, याद रखियेगा, हाँ, भहिया, mercury बिल्कुल सही कह रहे है, मैंग जी, mercury जो है, thermometer में यूज होती है, बहुत बढ़िया, इसमें sodium और potassium तो exception है, यहां पे लिखावा है, sodium और potassium है, उनका melting point होता है, 98 degree sodium का होता है, potassium का 64 degree होता है, इसमें दो और exception है, एक हमारा gallium है, और एक हमारा calcium है, ठीक है, इनका जो होता है, वो कितना होता है, चेक हो रहा है, 30 degree और हमारा 28 degree, यह भी कुछ exception में आ जाते हैं, यहां तो कोई दिक्का तो पूछ लीजेगा, एक हमारा यहां पे है, और एक हमारा यहां पे है, इसके बाद हमारे पास क्या आ जाते है, metals की density क्या होती है, हमारी हाई होती है, exception क्या था, sodium और potassium, याद रिखेगा, जैसे metal यहां पर क्या हुआ है, iron, iron की density कितनी है, देखेगा, 7.5 gram per centimeter cube, यानि बेसिकली एक centimeter cube का जो block है, उसके अंदर जो iron का weight होगा, वो 7.5 gram होगा, 7. 8.8 gram, sorry, ऐसे बहिया, जो हमारा density होती है, वो काफी कम होती है, तो example देख लें आप, कि बहिया, अगर आप sodium का 1 centimeter cube का block लेंगे, ठीक है, तो उसके अंदर जो weight होगा, वो सिर्फ 0.97 gram weight होगा, ऐसी बहिया, यहां पर हमारे पास potassium है, फिर इसे 1 centimeter cube का अगर आप block लेते हैं, ठ potassium का weight होगा, वो सिर्फ 0.86 gram होगा, तो इनकी density काफी कम है, इन दोनों की, लेकिन iron की काफी जाद है, आप देख सकते हैं, 7.8 है, बहुत बढ़िया, यहां तक कोई दिखकर तो बता देना, बैटरी is also, it is used in, alloys also, हाँ मैं बलको सही कह रहे हैं, आप, metal होता है, sonoras होता है, य इंगराम में अभी घंटा होता है, या फिर अब इल्यक्टिक बेल बसती है, और मैंने बलू वर्ड में कैसा होता है, गंटी है या फिर आपका हो है, अचा बेल है, चले, बहुत बढ़िया, पहले इंगराम में गंटी बसती थी, जब मेरे टाइम है, कोई बात निए, एक तो यह बोलना चाहरा है कि वह प्रोपर्टी जिसकी वजह से भाईया मैटल की सोन्रस हावास आती है तंटन वाली अबस होती है उसे भाईया हम सोनरसनेस बोलते हैं या सोनरिटी बोलते हैं आप जो भी चाहिए प्रोपर्टी कारण जो मैटल का यूज कहां पर होता है भाईया हम सभी जानते सितार में वाईलिन में गेटार में जो वाईरिस होते हैं वो सभी इसी प्रोपर्ट के बारे में से पांचे से लिखवाई गाया तो आप điều कि ने में अए मैंता अच्छान के दाएक्र इताओं से लिख सकते हो किसी बच्चे को दिक्कत हो पूछ लेना इन प्रॉपर्टीज में और कौन कहां यूज होगा वो सब आगे आएगा चिंता ना करें इनके यूज के बारे में आगे डिस्कस करेंगे करेंगे जानवी जी क्या दिक्कत हो रही है कोई परिशानी है तो बताजेगा अच्छा आ गया जाते है बहिया इस बार हमारे पास क्या है बहिया प्रॉपर्टीज बतानी है नॉन मेटल के किसी बच्चे कोई दिक्कत हो बता दीजे का भया तो भया हमारे पास physical properties दिख लेते हैं साफसा बोलना है जो physical properties होती है non-metal की वो metal के just opposite हैं तो यानि metal की याद रखना non-metal की बस उसका opposite कर देना हम ठीक है जैसे metal हमारे malleable और ductile होते थे यह क्या होते है यह आराम से ब्रेक कर जाते हैं तो यहाँ पर इसाफसा लिखा हुआ है solid non-metals जो होते हैं ना तो आप उनको hammer कर सकते हैं ना तो आप हतोरा से तोड़ सकते हैं पीट सकते हैं थिन शीट के लिए और ना ही उनने आप तार में यहाँ पर बताने वाली बात नहीं है तो वह प्रॉपर्टी जिसकी वज़ए से नाउनमेटल तूट जाते हैं उस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं ब्रिटल नैस ठीक है याद रखेगा और कुछ आपको बताने वाली बात नहीं है अब जैसे हमारी यह पैंसिल है यहाँ पर भाईय क्या दिया हुआ है पैंसिल लेड इस मेड़ पैंसिल लीड जो है यह ग्रेफाइट से बनी हुए याद रखेगा यानि कार्बन के फॉर्म से बनी हुए है और यह ब्रिटल होती है तो आपने पैंसिल के लिए कितनी बात तोड़ी होगी है इसके बाद भाईये जो है नौनमेटल जो है अपटिया निवेyl इध्यकिर फोग नहीं करते कि बत इसमें एक्सेप्शन याद रखेगा तो यहां पर क्या है, कि जो non-metals होते हैं वो भया, electricity को conduct भी नहीं करते हैं और नहीं, भया, heat को conduct करते हैं बस सिल्पल सी बात है यहां पर बही एकलौता है कि जो carbon है, ग्रेफाइट के form में यह एकलौता non-metal होता है जो electricity को conduct करता है यहां पर साफ लिखा हुआ है, ठीक है, कि carbon किस के form में, graphite के form में, diamond के form में नहीं है, याद रखिये, graphite के form में होता है, जब carbon तब वो electricity को conduct करता है, ठीक है, याद रखना, और यह हमारा good conductor of electricity होता है, कौन भही है, carbon graphite के form में, important चीज है, बस और फिच्च आपको बताने वाले बात नहीं है, देख लो यहां पर क्या है, वह experiment फिट से इन्होंने समझाए गया है, यह हमारे पास cell है, यहां पर connecting wire है, यह बल्ब है, यहां पर gap है, यहां पर gap में इन्होंने sulfur लगा दिया है, अब भाया देखिए तब भी आपका बलब जला नहीं, बलब क्यों नहीं चला मैंटम, इसमें एक electron free हो जाता है, मैंटम, आगर जब carbon compounds में discuss करेंगे मैंटम इसमें, तो वहां पर क्या होता है, इसमें एक electron जो होता है, वो basically free रह जाता है, खाली रह जाता है, उस कारण उसमें electron flow कर जाते हैं, जब हम इसका internal structure देखेंगे, ग्रेफाइट का और diamond का, तब आग को बता चलेगा कि diamond में electricity क्यों नहीं पास होती है, और आपके graphite में क्यों पास हो जाती है, क्यों कि carbon का structure होता है, दौनों में वो different होता है, इसी कारण जो diamond होता है, काफी hard होता है, graphite काफी soft होता है, तो किसके कारण, उनके structure के कारण, तो carbon का structure होता है दौनों में, diamond में और graphite में थोड़ा सा different होता है तो इसमें क्या होता है? कुछ electrons free रहते हैं, यह soft होता है इसमें कुछ भी चीज free नहीं होती है इसलिए यह hard होता है, यह हम आगे deep में discuss करेंगे तो बस आप इतना समझे लो फिलाग कि इस structure के कारण, जो graphite है उसका structure थोड़ा सा different है इस कारण उसमें electrons कुछ free रह जाते हैं इसलिए उसमें electrons, electricity आराम से pass हो जाती है और कोई दिक्रतों मेड़म बताएगा इसको हम deep में तो आगे discuss करेंगे जो आपका carbon का bounce में पढ़ेंगे महां तो यह पूरा deep में आएगा आयोडीन जो है वो हमारा non-metal होता है जिसमें लश्रस चमक होती है एक आपका diamond आपने बताई दिया था क्या जो non-metals होते हैं वो generally soft होते हैं जाद तर exception भई यह diamond है याद रखी कि बहुत ज़्यादा hard होता है तो यहाँ पर लिखा हुआ है only one non-metal carbon किसके form में? diamond के form में वो क्या होता है? बहुत ज़्यादा hard होता है और याद रखी कि जो diamond होता है यह hardest natural substance होता है तो पूर सकता है कि natural substance या nature में सबसे ज़्यादा hard substance कौन होता है तो आप बताना nature में सबसे ज़्यादा hard होता है हमारा कौन होता है डाइमंड होता है बस इतना सिंपल सा पॉइंट है और चिंता नाखरे में जो हम कार्बन कर बाउंट पढ़ेंगे तो बहां और डीप में पढ़ेंगे अचा आगे है हमारे पास नौन मेटल जो होते हैं वो स्ट्रांग male वहालाम से तूट जाते हैं तेके जैसे आप वेट लटका देती तो अचानक से तूट जाएंगे Metal जो होते हैं हम सभी जानते हैं Solid भी हो सकते हैं Liquid भी हो सकते हैं और Gas भी हो सकते हैं यह हम सब discuss कर चुके हैं इसमेरे एक ही Liquid होता है खास कर वो आपको याद होना चाहिए तो यहां पर यही है मैं दिखा देता हूं तो जो Non-Metals होते हैं तीनो Edu Cert men hootигрak Sarge यह our determine कभी सेट में नाम जाद रख F Yo पॉत यह ब्रोमी नहीं होता ही यह नाम याद रखिएगा यह मैं लीकुडरUS खयाता है ओर ख बाल भी यह नंमेटल और व्हुर्ण आपक्रमी यह यह एकली है artificial diamond बन जाते है मेडम लेकिन बहुत ही छोटा साइज होता है इनका ठीक है बहुत ही छोटे साइज के diamond हम बना सकते है artificially ऐसी कुछ इंता वाली बात नहीं है लेकिन उनका साइज बड़ा नहीं हो पाता है छोटे diamond बन सकते है और कोई डाउट हो बताएगा अगला किया है यहां पर जो non-metals होते हैं उनका जो melting point होता है वो काफी कम होता है melting और boiling point काफी कम होता है exception भई हमारा क्या है diamond है diamond का melt हमारा देखे हैं यहां पर कितना है melting point 3500 degree Celsius से भी जादा है ठीक है लेकिन जो sulfur का sulfur का melting point कितना low है आप देख सकते हैं 1150 तो generally जो है non-metals जो होते हैं जितने भी non-metals है generally वो हमारा उनका melting point होता है वो कम होता है exception याद रखेगा हमारा diamond है diamond का काफी जादा होता है जो non-metals होते हैं उनके density भई है काफी कम होती है तो यहाँ आप देख ली जाओ एक centimeter cube का अगर हम sulfur का block लेंगे तो उसके इंदर जो weight होगा वो सिर्फ 2 gram होगा non-metals भई है टंटन की आवाज नहीं निकालते है are non-sonrous ठीक है they do not produce sound when hit ठीक है भई है यह टंटन की आवाज नहीं निकाले गए मुबारक हो इसके बाद भई हमारे पास क्या है आते आओ non-metals जो होते हैं भई है नॉर्मल सी बाद है different color के होते हैं जैसे कि sulfur yellow रंग का है phosphorus white या red का हो सकता है और भई ग्रेफायट black का हो सकता है इसमें color की कोई जरूरत नहीं याद करने की chlorine यलो इस ग्रीन का होता है hydrogen और oxygen आपकी colorless होते हैं अच्छा आगे देखते हैं आगे क्या है अच्छा देखें यहां पर यही है sulfur को melt कराके दिखाए गया है यहां पर the non-metal sulfur has comparatively low melting point 115 degree Celsius it can be easily melted by heating तो देखें आप मेल्ट करते हो दिखाए गया है sulfur को ठीक है sulfur पिगलता हो दिखाए गया सर यह 9th में भी था ना हां बहिए 9th में भी था विशेक जी हां मैडम recording हो रही है हां मैडम graphite का भी होता है बहुत बड़ी है मैडम basically graphite और diamond सेम ही एक तरीके से carbon से बने हुए अच्छा अब यह exceptions यादा रखें कि यह वाला चीज इंपोर्टेंट थी कि इलेक्रिकल कंड़क्टिव में क्या-क्या exception थे बहुत है तो याद रखेंगा जो हमारे carbon था ग्रेफाइट की फॉर्म में एक लौता नौन मेटल था जिसमें electricity पास हो जाती थी तो यह एक exception है ठीक है लश्चर में भई है लश्चर में भई हम जानते हैं आयोडीन जो था वह हमारा नौन मेटल था जो इसमें shiny surface थी ठीक है बागी सारे नौन मेटल डल होते हैं लेकिन आयोडीन नौन मेटल होने के बावजूद भी इसमें shiny surface होती है अगला है हमारा hardness और softness तो भी इच बोला गया है जो Hypοιえる metals होते हैं יहां बाते हैं यह हमारे क्या होते हैं lgar 당 the운 मेटल जो होते हैं वो其實 आपकी soft होते यहां बता दिए लीएम हो acabou सोडियम हो गया पुटैशियम हो गया और लेकिन जो नॉन मेटल में जो कारबन था वो एक किसके फोम में जो नॉन मेटल होने के बावजूद भी आपका काफी हाठ था तो यहां पर यह बोलना चाह रहा है यहां पर बस एक्सेप्शन चल रहा है इसके बाद हमारे पास क्या है फिजीकल श्टेट में चैक कर लेते हैं फिजीकल श्टेट में जो भाई मरकरी थी याद से और बच रहे हैं भाई है जो हमारे पास melting point और boiling point जो होता है potassium, sodium, sasium और gallium यह एकलौते कुछ metals है जिनका melting point जो होता है काफी कम होता है भाई है non metal में exception की बात करें तो जो diamond होता है वो एकलौता non metal है जिसका melting point काफी ज़्यादा high होता है basically carbon की बात हो रही है आप है density भाई हम चेक कर सकते है density भाई है normal सी बात है metals की high होती है exception क्या थे आपके lithium, sodium और हमारे potassium हाँ ओके कोई बात नहीं जा सकते है विशाल जी आराम से जाए they have low density कोई दिक्कत वारी बात हो बता देना अच्छा भाई है यहां तो कोई डाउट हो पूछ लो किरपादर की किसी बच्चे को अभिशेक जी बताओ basically हमने सारे properties देख ली metals, non-metals अब हमारी chemical properties आएंगी थोड़ा सा important है भाई किसी बच्चे को बताएगा जरा सा दिक्कत हो जानवी जी ठीक है जनावी जी जशा चली गईंशीक जी कोई डिक्कत हो महिंग जी बढ़ियाशव मानय जी कोई डिक्कत हो पता रहें हैं आप तक आराम से पूछलो एंक मुनट का टायम है शीतल जी कोई दिक्कत हो बताएगा चलिए भया कोई दिक्कत नहीं तो फिरागे चलते हैं अब शेक जी कोई डाउट हो पूछलो यह रहो अगर कोई डाउट नहीं तो बहुत बढ़िया है अच्छा मुझे आप बताएंगे जरासा कि आपके स्कूल में जो मैटल का वो जदा क्या कहता है सफाई अभियान सिखाया है नहीं सिखाया कि मेटलर्रिवल पॉसेस किस तरह किसे सी मेटल को साफ किया जाता है अच्छा नहीं सिखाया चलिए अच्छली वो cvcc ने इस बार काड़ दिए होंगे इसलिए नहीं चिखाया होगा मैं आपको बस overall idea दे दोंगा ठीक है थोड़ा basically कि इस बार वारेस के चक्कर में उन्होंने कार्ट दिया है इसलिए नहीं बताया होगा बट हम थोड़ा से overall discuss कर लेंगे चिंता ना करें अचारे शुरू करते हैं जिरे जिरे अब हमारे पास chemical properties है भाई आप फिजिकल प्रॉपर्पर्टिस तो आपने नाइंतलास में विराट ली थी तो वही बेसिक सेम है chemical properties थोड़ी से डिफरेंट है तो नहीं याद रखना पहल फॉर्मूला भया जब भी हम metal को oxygen के साथ react कराते हैं तो क्या बनता है metal oxide बनता है याद रखेगा यह basic oxide होते है basic oxide कैसे होते है basic oxide होते है तो यहां पर साफ साफ है Metal react with oxygen to form metal oxides Metal oxides जो होते हैं यह basic nature में होते हैं ठीक है इनका basic nature होता है जो metal oxide होते हैं यह basic होते हैं इसलिए ही क्या करते हैं red litmus को blue में convert कर देते हैं तो cushion यहां से काफी सारे बनते हैं पहला cushion यहीं बनता है metal और oxygen को जो हम react कर आते हैं तो क्या बाएगा तो आप बताएंगे metal oxide आता है फिर आप बताएंगे किसका कैसा nature होता है आप बताएंगे basic nature होता है इसका मतलब यह red को blue कर देता है red litmus को यह काफी सारी चीज़े important है इसके बाद क्या है कि जो reaction होती है metal और oxygen की वो depend करती है metal पर कि metal कितना ज़्यादा reactive है तो reaction बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगी metal अगर कम reactive है तो reaction इतनी फास्ट नहीं होगी मैंने आपको बता दिया reaction depend करती है कि metal कितना ज़्यादा रेक्टिव है जैसे भही है आपर देखेगा जब हमारा sodium हमने ले लिया metal oxygen हमारे पास यह रहा हाँ hero दुबारा समझा देते है रड़म दुबारा से बस यह था दुबारा समझ लो कि जब भी हम metal को oxygen की साथ react कराते हैं तो क्या बनता है metal oxide बनता है तो metal और oxygen को combine होगे metal oxide बनेगा अब यहाँ पर यह बोलना चाहरा है metal oxide जो होता है basic nature होगा होता है basic nature का मतलब क्या है basic oxide का क्या मतलब है कि इसका basic nature है basic nature का मतलब है जब यह पानी से मिलेगा तो proper base बनाएगा तो यहाँ पर यह बोला गया है कि जो metal oxide होते है वो basic oxide होते है basic oxide का मतलब है पानी के साथ मिलके पूरा base बनता है अब आगे ये बोलना चाहरा है कि जब metal oxide हमारे basic होते हैं तो इसका मतलब क्या है ये red lid mask को किसमे convert कर देते हैं blue में convert कर देते हैं तो यहाँ पर यही चीज़ बोली गई है अब शीदल जी कोई δेक् lattice नहीं done हो गया अब शेक जी कोई देक्कर तो पूछ ले ना और आगे ये बोला था ये जो reaction होती है इस पर depend करती है कि जो हमारा metal है हो कितना जाधा reactive है अगर metal जाधा reactive है तो reaction बहुत जाधा fast हो जाती है metal कम reactive है तो reaction बहुत जादा slow होती है अच्छा जैसे यहाँ पर चेक कर आप यह sodium है हमारे पास plus oxygen क्या बनना है sodium oxide बनना है यह बहुत जादा fast reaction होगी क्योंकि sodium बहुत जादा reactive होता है ऐसे अगर आप potassium ले लेते हो sodium के जगे oxygen से react कराते हो तो क्या बनता है बहुत पोटेशियम oxide बनता है तीक है sodium से कराओगे तो sodium oxide बनेगा potassium से कराओगे तो potassium oxide बनेगा तीक है तो अपने अब आप reaction ले ना यहाँ लिखा हुआ है कि अपने आप reaction लेक सकते हो अच्छा तो देखें यहाँ पर शायद reaction है तो यह reaction हो रही है जब हमें sodium का जो block होता है sodium को आप अगर normally air में रख देते हो तो उनमें reaction हो जाती है एक साथ देखें यहाँ रेक्शन हो रही है अनहार के तरफ और यहाँ पर हमारा क्या बनना है sodium oxide बनना है तो important चीज है तो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि जो potassium है और जो sodium metal है वो air के साथ बहुत ही तुरंट react करते हैं जैसे ही आप उनको रखते हो air की presence में वो तुरंट उनमें आग लग जाती है और वो burn होना शुरू हो जाते है तो इसी कारण जो potassium metal होता है और जो sodium metal होते है उन्हें हम kerosene oil के अंदर रखते है याद रखेगा air में नहीं रखे रहते हैं यह नॉर्मल ही कहीं रखे रहते हो इस तरह के सा नहीं होता यह हमेशा kerosene oil में रखे रहते हैं ताकि यह oxygen के presence में ना आए अगर oxygen के presence में आगे तो नॉर्मल सी बात है इनमें आग लग जाएगी रेक्शन हो जाएगी ठीक है तो यहाँ चीज यह बोली गई है oxygen, moisture या फिर carbon dioxide इनके पास नहीं आने चाहिए किसी भी तरीके से बस और कुछ बदाने वाली बात नहीं है आपको अच्छा इसके बाद और reactive metal याद रखे कि important था कि जो lithium होता है, sodium होता है, potassium होता है इन्हें हम alkali metal बोलते हैं ठीक है? क्यों बोलते हैं? because they belong to a group of metals called alkali metals यानि basically यह alkali metal group से belong करते हैं इसके बारे में हम आगे last chapter में आपके discuss करेंगे यह क्या होते हैं? याद रखे कि इन्हें हम alkali metals बोलते हैं क्योंकि यह alkali metal group में belong करेंगे अब यह क्या चक करेंगे इनके बारे में market discuss करेंगे यहाँ पर यह बोला किया है कि जादतर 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 जो metal oxides होते हैं वो पानी में पूरी तरीके से mix नहीं होते हैं लेकिन कुछ metal जो oxides होते हैं वो पानी में पूरी तरीके से mix हो जाते हैं और alkalis बना लेते हैं alkalis यानि proper base बना लेते हैं alkalis मैंने आपको बताया था कि जो पानी में मिलकर के पूरी तरीके से जो base पानी में पूरी तरीके से मिल जाते हैं हम क्या बोलते हैं, अलकलीज बोलते हैं, तो जैसे देखो, यह अभी हमारा sodium oxide बना था, जब अभी हमने sodium को बरन किया था, oxygen की presence में, लाएते हैं, तो sodium oxide बना था, यह sodium oxide basic oxide है, जब हमने इसमें पानी मिला दिया, तो देखे एक proper base बन गया, और proper base कौन सा है, sodium hydroxide, जो कि एक proper alkaline है, तीक है, इसी तरीके से, यह जो potassium oxide है, पानी की presence में, जब हम इसे लाए, तो भाई, हमारे पास क्या बनता है, potassium hydroxide, तीक है, यह भी एक proper base है, अभी हमने potassium को burn किया था, मतलब basically potassium को oxygen की presence में लाए था, तो automatically burn हो गया था, तो क्या बनना था, potassium oxide बनना था, potassium oxide को हमने पानी में डाल दिया, तो भाई है, क्या बन गया, potassium hydroxide बन गया, अच्छे में, potassium में नहीं रख सकते हैं, मेंडम, petrol में, में यह हैं, oxygen उसके अंदर, oxygen क्योंकि बस उसे कहीं से भी oxygen नहीं मिलनी चाहिए, बस oxygen मिल जाएगी, तो reaction हो जाएगी, हाँ, sodium नहीं है, potassium, हाँ, मेडम, चिंतना अगरे, मेडम, इसके बाद में, सर्च करके बताऊंगा, मैं आपको, पैट्रोल का क्या चक्कर है, पैट्रोल में रख सकते हैं, sodium को नहीं रख सकते हैं, अगला क्या है हमारे पास, magnesium, अभी हमने sodium देखा था, इसके बाद हमने potassium देखा, इसके बाद हम magnesium देख लेंगे, याद रखेंगे, भई हमने बस oxygen में एजी रख दिया था, रूम टेंपरिचर बढ़ा करके, आप आरम से टेबल पर रख दीजे, अपने आप जल जाएंगे, इनमें अपने आप reaction हो जाएगी, आपको कुछ करना नहीं है, लेकिन भई हम magnesium को आप रख दीजे, तो कुछ होगा रही है उसके साथ, उसको आपको reaction कराने के लिए उसे गरम करना पड़ेगा, तो यहाँ पर यही बोला गया है, कि रूम टेंप तार होता है, अपसे एक्सपेरिमेंट कराए जाए, कि जब आप उसे जलाते हैं, तो एक तरीके से फुल्यडी की तरह जलता है, देसी भाशा में समझ लें तो, magnesium है, जब आप उसे heat करते हैं, oxygen की presence में, तो यह क्या बनता है, हमारा magnesium oxide बनता है, यह एक तरीके से white powder होता है, हम first chapter में discuss कर चुके थे, और आगे क्या है, कि जब यह जो magnesium oxide बन रहा है, जब आप इसे पानी की presence में लाते हैं, यह reaction कराते हैं, तो क्या बनता है, हमारा magnesium hydroxide बनता है, यह क्या होता है, एक base होता है, ठीक है, याद रखिएगा, तो पूछ सकते हैं, पहला आपसे पूछा जा होगी, ठीक है, तो दौन reaction आपको समझ नहीं है, याद नहीं करने हैं, यह समझ नहीं है, अच्छा आ गया जाते हैं, कोई भी डावर पूछ लेना, और यही है magnesium hydroxide जब पानी में बिलाव होता है, इसका solution हम जानते है, milk of magnesium कहलाए जाता है, ठीक है, जब आपको acidity होती है, त नहीं होती है, इसे भी हमें हीट करना पड़ता है, तो जब भी हम aluminium को oxygen की presence में हीट करते हैं, तो उसे क्या बनता है, aluminium oxide बनता है, और इसका यह क्या होते हैं, अच्छा कौन बताएगा amphoteric oxide क्या होते हैं, अपनी language में बताएगा, यह amphoteric oxide क्या होते हैं, बहुत important नाम है, अक अच्छा, amphoteric oxide react with base, चले हैं, आहां बतारी हैं तो नाम है, चले वह यह देख लेते हैं, बैंक जी हो हमारे साथ, चलेगा छोड़कर क्या मैं, दोका देगा ही रो, चले वह यहां पर क्या बोलना चाह रहे हैं, ज़रा समझेगा, कि जातर जो metal oxide होते हैं, जातर जो metal oxide होते हैं, वो basic nature के होते हैं, ठीक है, बट सम metal oxide जो होते हैं, वो basic nature के भी हो सकते हैं, shows basic as well as acidic nature, यानि कुछ metal oxide जो basic और acidic दौनों nature को शो करते हैं, उनको हम बोलते हैं, amphoteric oxide, तो यहां पर भी है, कि those metal oxides, which show basic as well as acidic behavior, यानि वो metal oxide जो basic और acidic दोनों behavior को show करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं आप इसमें कौन से आते हैं याद रखी का दो ही हैं हमारे सिलिपस में एक तो almonium oxide है और दूसरा जिंक है हमारे पास almonium metal का almonium oxide होगा यह वाला एक जिंक metal का zinc oxide होगा इसके बारे हम भी आगे discuss करेंगे तो बस यहाँ पर यहीं बोला गया है तो यहाँ पर लिखा हुआ है देखो almonium oxide है एक हमारे पास zinc oxide जो है यह दौनों ही amphoteric oxide होते हैं amphoteric का मतलब है जो acidic character और basic character भी show करते हैं तो यहाँ पर साफ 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 लिखा हुआ है जो amphoteric oxide होते हैं वो भी आइसिट से भी react कर सकते हैं और base से भी react कर सकते हैं और क्या बनाते हैं salt और water बनाते हैं याद रखेगा तो amphoteric oxides वो compounds होते हैं जो acid से भी react कर सकते हैं और base से भी react कर सकते हैं और हमेशा ही क्या बनाते हैं salt और water बनाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं amphoteric oxides बोलते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि amphoteric oxides क्या होते हैं वो compounds जो भाईया acid से भी react करें और जो base से भी react करें दौनों ही case में क्या बनाए salt और water बनाए उनको हम क्या बोलते हैं amphoteric oxide बोलते हैं example समझते हैं आपको देखो तो देखो भाईया अभी हमने क्या बनाया था almonium था almonium को जब हमने oxygen की presence में burn किया था तो यहां पर क्या बना almonium oxide बना इसको उन्होंने क्या बोला amphoteric oxide अब इसका मतलब क्या है तो देखो यहां पर यही जो almonium oxide है जो भी उपर करके जो मारा burn होके बना था उसको जब हमने acid से मिलाया acid से मिलाया तो क्या बना है almonium chloride बना हुआ है almonium chloride यह भी एक नमक होता है और water होता है ठीक है आगे आते हैं और रेक्शन में और इसी की तो यहां पर जड़ा चेक करें यहां पर यह acid था almonium oxide तो यहां पर इसने अपनी property कौन सी दी basic दी ठीक है यहां पर खुद सोचेगा acid और base जब combine होते तब तो salt और water बनता है हमारे पहले chapter की reaction तो यहां पर जो almonium oxide था है यहां पर इसने base की तरह काम किया base ने acid के साथ react किया तो क्या बना है salt और water बना इसके बाद देखो यहां पर almonium oxide है जब base के साथ react हो रहा है तो क्या बनना है sodium aluminate बनना है यह salt है और हमारे water है तो चेक करो यहां पर base के साथ react कर रहा है तो यहां पर यह कौन है यह acid है तो यहाँ पर यह acid है, acid जो है, base से react कर रहा है, तो क्या बनना है, salt बन रहा है, तो आपको समझ में आगे, amphoteric oxide क्या होते हैं, जिनमें basic property भी show करते हैं, यहाँ पर basic property भी show करी उसने, base ने acid के साथ react किया, salt और water बना, और वो ही acidic property भी show करते हैं, क्योंकि यहाँ पर acid जो था, base के साथ react हुआ, तो क्या बना, salt और water बना, तो अब शिक जी आपको समझ में आगे, amphoteric oxide क्या होते हैं, जो कभी कबार base की property भी show करते हैं, और acid की property भी show करते हैं, कोई भी दिकर तो पूछ लीजेगा, तो यानि वो compounds, वो compounds, जो acidic property भी show करें और जो basic property भी show करें, यानि basically हम ये बोल सकते हैं, वो compound, जो acid से react करते हैं, salt और water बनाते हैं और वही compound base से react करते हैं तब भी salt और water बनाते हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं amphoteric oxides बोलते हैं important चीज़ है तो यहाँ पे देख लो यहाँ पे aluminium oxide जो है उसने कैसा behave किया basic oxide का behave किया यहाँ पे aluminium oxide ने कैसा behave किया acidic oxide का behave किया क्योंकि यहां पर यह acid था है, acid plus base क्या बना, salt और water बना, तो यह अक्सर आता है, बहुत important है, इसके बाद हमारे पास क्या है, यह zinc वाला यह भी हमारा amphoteric oxide होता है, तो देखेंगा यह zinc जो है, वो भी हमारा oxygen से react नहीं करता है, लेकिन हमें उसे burn करता है, काफी घरम करना है, तब वो react करता है, क्या बनता है, zinc oxide, ठीक है, zinc oxide याद रखेगा, हमारा क्या होता है, amphoteric oxide होता है, amphoteric oxide मैंने आपको बता दिया, जो भाईया, बोथ acidic property भी शो करता है, और basic property भी शो करता है, इसलिए हम इसे क्या बोलते है, amphoteric oxide बोलते हैं, example दिखते हो, तो यहीं जो हमारा zinc oxide है, तो देखेगा, पहले हम इसे किस से react करा रहे हैं, भाईया, acid से react करा रहे हैं, तो क्या बनना है, zinc chloride, जो की एक salt है, और एक water है, भाईया, जो zinc oxide है, basically, यहाँ पर कौन सा property शो कर रही है, असने basic property शो कर रही है, ठीक है, हाँ मैटम, copper oxide क formula भी आगे आएगा, चिंतर कर रही है, तो यहाँ पर basic era, ठीक है, base era, acid era, तो क्या बनना है, salt or water, तो यहाँ पर कौन सी property शो करी है, basic की property शो करी है, basic oxide, कि यहाँ पर लिखा हुआ है, zinc oxide जो है, उपर वाली reaction में, basic oxide की property शो कर रहा है, इसके बाद आते हैं, देखो, यही जो zinc oxide है, जब हम उसे ammonium hydroxide, sodium hydroxide, sorry, यानि base के साथ जब हम उसे react करा रहे है, तो क्या बनना है, sodium zincate बनना है, जो की एक नमक है, और हमारा water बनना है, तो देखो, यहाँ पर zinc oxide ने acidic property शो करी है, क्योंकि acid era, base era, ठीक है, तो हमारा salt बन रहा है, तो याद रखेगा, यह भी हमारा क्य तो आपको समझ में आ गया होगा कि acidic oxide क्या होते हैं, कोई भी परिशानी हो, पूछ सकते है, no problem, बहुत बढ़े हा, मानने जी, कोई देखत नहीं, तो यहाँ तक न, amphoteric oxide क्या होते हैं, यानि वो compounds, वो oxides, जो acidic property भी शो करें, और basic property भी शो करें, उन्हें हम क्या बोलते हैं, बहिया, amphoteric oxide बोलते हैं, यह दो ही हैं, हमारे syllabus में और कोई नहीं है, अच्छा बहिया, अगला है यहाँ पर, बहिया, iron metal है, वो normally oxygen से react नहीं करता है, उसे में बहुत ही ज़्यादा heat करना पड़ता है, तब हो react करता है, तो क्या बनाता है, iron second third oxide, ठीक है, यह iron second third oxide compound का नाम है तो याद रखिएगा, copper metal है, तो यह iron metal copper oxide का formula आप पूछ रही थी, कि जो copper metal है, ठीक है, वो भहिया, आपको oxygen की presence में heat नहीं होता है, उसे हमें काफी समय तक heat करना पड़ता है, लगातार, तब भहिया क्या बनता है, वो copper second oxide बनता है, copper oxide बोल लिजिए, copper second oxide बोल लिजिए, copper जब भी oxygen से react करता है, तो क्या बनता है, copper second oxide बनता है, बस इतना simple सा point है, शितल जी कोई देखा तो पूछ ले ना, ठीक है, तो अभी हमने क्या किया है, metal को किस से react कराया है, बहिया, oxygen को react कराया है, metal और oxygen की हमने reaction देखिए बस, इसके बाद हम क्या देखेंगे, metal और water की reaction, कि कि reaction of metals and water, बहिया, metal और water की reaction है, देख लेते हैं क्या है, बहुत ही simple point है, भी छोटा सा, कि जब भी बहिया, metal है, जब भी metal पानी से react करते हैं, तो बहिया क्या बनता है, या तो metal hydroxide बनता है, ठीक है, या फिर metal oxide बनता है, और hydrogen gas तो निकलती निकलती है, ठीक है, यहाँ पे यह इरेक्षण आपको बताईे, मन्य जे और बहिया, इरेक्षग जी एरेक्षण आपको बताईे, इसकोल मैं नहीं बताई अभी, कि भी बहिया, वह metal oxide में कब बनता है, और metal hydroxide में कब बनता है, किसी बच्चे के बताए हो, चलो कौई बात में, बहिने बताया तो होगा, आप म मैटल जो पानी से रियक्ट कर जाते हैं चाहे ठंडा पानी हो चाहे गरम पानी हो यानि वो मैटल सर इसकुल वाले कुछ नहीं बता रही है सर अच्छा कोई बात नहीं चलिए हाँ मैडम चिलता ना करें मानने जी भी यह बोल लही है चलिए बहुत बड़े अवले बात है कोई बात नहीं मैडम बता देंगे सकुल वाले भी आपको तो यहाँ पर मैडम यह है कि जब भी मैटल जो मैटल पानी से पानी कौन सा होना चाहिए ठंडा पानी या फिर गरम पानी से आराम से रेक्ट हो जाए तो क्या बनता है उस केस में मैटल हाइडरोकसाइड बनता है यहाँ पर याद रखिएगा तो मैटल प्लस वाटर क्या बनेगा मैटल हाइडरोकसाइड और हाइडरोजन ठीक है लेकिन अगर मैटल सिर्फ इस्ट्रीम से यानि भाप से react होता है καफी वैसा है highly reactive नहीं है तो वो मैल जो सर्फ steam से react होता है यानि भाप से react होता है तब हमारा metal oxide बनता है याद रखेगा metal hydroxide नहीं बनेगा metal oxide बनता है और hydrogen gas तो निकलती निकलती है तो देखों यहाँ भी यह है कि जब भी हम metal को steam से भाप से रेक कराते हैं तो हमारा क्या बनता है? Metal Oxide बनता है और Hydrogen Gas बनती है तो याद रखेगा, पानी हो थंडा या गरम तो हमारा metal Hydro Oxide बनता है अगर हमारा पानी भाप के फॉर्म में है, steam के फॉर्म में है तो कोई बात नहीं, तो हमारा क्या बनना है? Metal Oxide बनना है Time Pass कर रहे हैं? Time Pass क्यों कर रहे हैं मैडम? फीस तो पूरी ले रहे होंगे, तो Time Pass किस बात का है? चलो आगे आते हों, कोई बात नहीं मैडम हो जाता है अरे ही रो वो स्कूल वाले मैडम बता रहे हैं स्कूल वाले टीचर पूरी टाइम पास कर रहे हैं, पढ़ा नहीं रहे हैं हाँ, सर्फीस तो ले रहे हैं, अच्छा, बढ़े हैं कोई बात नहीं मैडम है तो देखिए, यहां पर Potassium है सबसे पहली reaction हमारे पास Potassium है Potassium इतना जादा reactive होता है कि आप normal पानी में डाल दीजिए, वो react कर जाएगा तो Potassium को थंडे पानी से में react करा दिया क्या बनेगा? Potassium hydroxide, hydrogen, gas निकलेगी निकलेगी और heat निकलेगी, याद रखिएगा यह exothermic reaction है, यहीट निकल रही है तो Potassium जब भी पानी के साथ react होता है तो क्या बनता है? Potassium hydroxide, hydrogen और heat निकलती है देखो, यहाँ पर reaction में दिखाई गई है यह वाली तो देखे, Potassium को यहाँ पर पानी के अंदर डाल दिया गया है देखे, इतनी जल्दी reaction हुई, उसने सीधे पानी में ही आज पकड़ लिया है यहाँ पर यह लिखा हुआ है, कि Potassium Metal जो है reacts violently with water to form potassium hydroxide and hydrogen gas यानि Potassium hydroxide बनेगा और hydrogen gas बनेगा निकलेगी, बस यहाँ पर जो heat produced होती है during the reaction that burns hydrogen gas formed catches fire and burns explosively यहाँ यहाँ पर जो है, जो heat निकल लई है, वो इस hydrogen के साथ combine हो जाती है और एक तरीके से पटाके से खूटने लगते है ठीक है कोई भी दिक्केर तो बता दीजेगा, तो बस reaction याद रखनी है और कुछ नहीं करना आपको इसके बाद आ जाता है भाहिया तो देखो यहाँ पर वो ही लिखा हुआ है कि जो potassium था जब पानी के साथ reaction होती है तो highly exothermik होता है, यानि heat produce होती है ठीक है और भाहिया जो यह hydrogen gas बनती है और वो fire आग लग जाती तुरंती ठीक है ऐसी हमारा भाहिया sodium है sodium को भी जाओ ठंडे पानी से रेक्ष किलाते है नहीं normal पानी में डाल दीजे उसे तो दहाँ पर sodium hydroxide बनता है हमारे पास hydrogen gas बनती है और हमारे पास heat निकलते है यह simple सा point है दोनों में ही same चीज़ बन रही है इसके बाद आजाते हैं इसके बाद भाहिया हमारे पास क्या है calcium है calcium देखते है calcium यह रहा हमारे पास पानी यह रहा ठंडे पानी से रेक्ष न हो जाती याद रखिएगा तो calcium hydroxide बन रहा है और hydrogen बन रही है ठीक है इसके बाद आते हैं तो यहां पर कैल्शियम की रेक्शन एक तरीके से कैल्शियम को जो पानी में डाल देते हैं तो हम गैस के बुलबुले निकलना है यहां से तो बेसिकली हाइड्रोजन के बुलबुले निकलना है यहां से यह जो हाइड्रोजन है इसमें कोई आग नहीं लगती है तो याद react with cold water यहाँ पर याद रखेगा यह हमेशा hot water से react होता है यहाँ तो hot water से react होगा यहाँ पर steam से react होगा तो यहाँ पर जो magnesium metal है याद रखेगा थंडे पाने से react नहीं होता है यह हमेशा गरम पाने से react होता है यहाँ पर steam से react होता है मैंने आपको बताया था अगर गरम पानी ये ठंडे पानी से रेक्षन हो तो हर केस में क्या बनता है भई है मैगनिशियम हाइड्रोकसाइड बनता है तो देखेगा यहाँ पर मैगनिशियम हाइड्रोकसाइड बन रहा है और हमारा हाइड्रोजन बन रही है लेकिन जब हम इसे steam से भाब से रेक्ट कराते हैं तो देखे क्या बन रहा है magnesium oxide बनना है यहाँ पर hydroxide नहीं बन रहा है आप यह देख रहे होगे यह बहुत important है और hydrogen बन रही है तो question यहाँ पर यही आ जाता है कि भई अब magnesium को जब हम पानी से रेक्ट कराते हैं गरम पानी से तो क्या बनता है तो आप बताना magnesium hydroxide बनता है और फ़े question यह आ जाता है कि जब magnesium को हम भाब से रेक्ट कराते हैं तो क्या बनता है तो आप बताना magnesium oxide बनता है तो आप बताना magnesium oxide कि metals जो होते हैं जैसला कि aluminum है zinc है iron है यह न तो ठंडे पाने से react होते नाannen गरम पाने से react होते इनने बहिए steam से reaction करानी पर थेарा है भावब से ological studio देखेगा Almonium है कि steam के साथ react करा रहा है भाव से हमेशा sulph Bard commodity Something on this तो क्या बन रहा है ऐल्मॉनियम औकसाइड और हमारे बास हैड्रोजन एरा ठीक है ऐल्मॉनियम को जब हम स्टीम से रेक्शन कराते हैं तो अक्षण कुछन यह आता है पूछा जाता है टीचर पूछेंगे आपसे कि बच्चे अक्सर लिखते हैं और हैड्रोजन लिखेगा थीक है यह चीज इंपॉर्टेंट है अच्छा आगे दिखते हैं आगे कौन से रेक्शन है यहाँ पे रहा है ऐसी बहुत देखो यहां पर क्या है जिंक है बहुत चैक करो यहां पर जिंक इस टीम से हो रही है याद रखिए कि भाप से तो जिंक आक्साइड ही बनना है तो और hydrogen बन रही है ठीक है iron oxide कोई hydroxide नहीं है याद रखिएगा ठीक है यहां पर बहुत एक reaction करा रखिए नों experiment क्या करा रहे है जड़ा देखें यहां पर तो भैया यहां पर क्या है जड़ा देखेगा तो देखेगा यहां पर आपकी एक wool है इसमें पानी है अलकी से गिली गिली wool है पानी था इसमें burner की नीशे रख दिये गई है तो इसमें यह पानी जो इस्टीम में convert हो जाएगा तो यहां पर इस्टीम आ गई ठीक है यह जो metals होते हैं इनको भी हमें थोड़ा सा heat करना पड़ता है तो यहां पर देखेगा metal रखा हुआ है यहां पर हम इसे भी heat कर रहे है तो अब क्या होगा जो भाप है वो धीरे धीरे इसके पास आएगी गरम metal के पास ठीक है और इससे reaction हो जाएगी यानि जो metal हमारे पास यह रहा और भाप हमारी यह रही यह दोनों आपस में combine होंगे तो क्या बनेगा भाईया compound बनेगा iron second third oxide अगर zinc है तो zinc oxide होगा और यहां से भाईया इससे आपकी क्या निकलेगी आपकी hydrogen gas निकलेगी ठीक है और भाईया यहां से आपकी hydrogen gas दिरे-दिरे collect हो जाएगी यहां प्या करके तो यह hydrogen gas है sir s2 सबसे हाँ भाईया मैडम सारी मैडम बोल रही है हाँ मैडम सबसे निकलेगी hydrogen gas कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आपकी अपना नाम चेंज कर लो मैडम उसमें तो आ रहा हम समझ जाओंगा मैं किसी तरजी बोल रही है मैडम hydrogen सबसे निकल रही है अब तक जितने भी हमने gas देखे है सबी से hydrogen निकल रही है ठीक है तो यहाँ पर हमारे परस पानी है वूल में रखा हुआ है उससे हमने गरम किया वह भाब बन गई यहाँ से हम मैटल को गरम कर रहे हैं दोनों आपस में कंबाइन हो जाएंगे तो hydrogen gas निकलेगी और hydrogen जो है इस तरीके से यहाँ पर आके collect हो जाएगी बस और भी कोई दिक्कत हो पूछ लेना इसके बाद यहाँ पर है कि जो गोल्ड होता है गोल्ड बहुत जादा अन्रेक्टिव होता है तो यह भाब से भी रेक्शन नहीं होती है तो यहाँ पर लिखा हुआ है और कोई बताने वाली बात नहीं है मुझे यह दीजन भई हम कड़ डिसकस करेंगे आज नहीं कर दे आज जादा हो गए कुछ कोई दिक्कत हो बताओ क्यूंकि जादा सबी बच्चे चलिए एंजयूर की टेकवे यहाँ